जागते रहो। आज चर्चा करते हैं क्या अंतर है कृष्ण जो अर्जुन को उपदेश देते हैं या अष्टावक्र जो जनक को उपदेश देते हैं। दोनों मुक्ति का मार्ग बताते हैं, दोनों आत्म साक्षात्कार का मार्ग बताते हैं, दोनों ये बताते हैं कि तेरा कर्म बंधन नहीं है। कर्म बंधन किस प्रकार कर्म किया जाए कि कर्म बंधन ना हो। तुम्हारे तथाकथित महात्माओं ने उस कर्म बंधन के लिए, कर्म के लिए अलग-अलग शब्द सुन, चुन लिए और बहुत सुंदर सुंदर शब्द। कर्म के लिए अकर्म चुन लिया, विकर्म चुन लिया, लेकिन कर्म को ना छोड़ा। कृष्ण चाहते थे कि तू स्वयं अपनी मैं को गिरा, जब मैं गिरेगी तो कर्म कौन करेगा, कोई ना रहेगा। अष्टावक्र भी यही कहते हैं जनक से, देखा ना तुमने कि तू स्वयं अपनी मैं को गिरा दे, जब मैं ही ना होगी तो किसका कर्म, कौन सा कर्म, किसका कर्म बंधन, फिर क्या आवश्यकता है अकर्म शब्द की, विकर्म शब्द की। जब तू ही नहीं तो क्या आवश्यकता है। ध्यान रखना, बुद्ध पुरुष जो भी तुम्हें उपदेश देते हैं ना, वह तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर नहीं देते, वह तुम्हें उत्तर देते हैं। तुम उनसे कोई भी प्रश्न करो, वह उस प्रश्न का उत्तर नहीं देंगे, वह तुम्हें उत्तर देंगे। तुम्हें थोड़ा समझने में दिक्कत आ रही होगी। अच्छा, तुम इसे सरल भाषा में यूं समझो कि अगर रणभूमि में अर्जुन के सामने अष्टावक्र होते तो क्या कहते अष्टावक्र कि तू स्वयं मुक्त है, तू ऐसे ही बैठ जा, तुझे कुछ करना ही नहीं है, जैसे जनक को बोला। नहीं ना, क्यों? वो तो बैठने को ही राजी था, वो तो रणभूमि छोड़कर भागने को ही राजी था। ध्यान देना, अगर महाभारत के युद्ध में अर्जुन के समक्ष अष्टावक्र खड़े होते उसे जाग जगाने के लिए, जैसे आज मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूं तुम्हें जगाने के लिए, तो अष्टावक्र यही बोलते कि तू लड़ और एक एक को मार और सबको मार और अपनी तलवार का लोहा मनवा।
याद आया? कुछ दिन पहले मैंने बोला था कि जब अर्जुन को बोलते हैं कृष्ण, जब तेरी तलवार रणभूमि के में चमकेगी सोने की तरह, उधर ऊपर सूरज चमकेगा, नीचे तेरी तलवार चमकेगी, तब तुझे अपनी देह का भान नहीं रहेगा। और जब तुझे अपनी देह का भान नहीं रहेगा, वही क्षण तेरे लिए जागने का क्षण होगा। तो अगर अष्टावक्र होते, अष्टावक्र भी अर्जुन को यही उपदेश देते कि तू मार और सबको मार, एक को भी मत छोड़। और दूसरी तरफ अगर जनक के सामने कृष्ण होते तब क्या होता? क्या कृष्ण जनक को ये बोलते कि तू रणभूमि में सबको मार? नहीं, वहां तो रणभूमि ही नहीं थी, वहां तो राजमहल था, वहां तो एक जिज्ञासा थी, मुमुक्षी था, मुक्त होने की जिज्ञासा। तो वहां कृष्ण भी जनक को वही उपदेश देते जो जनक के सामने अष्टावक्र ने जनक को दिया। तो इससे पता चला ना कि बुद्ध पुरुष तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर नहीं देते, वह तुम्हें उत्तर देते हैं। तुम क्या पूछ रहे हो, तुम किस स्थिति में खड़े हो, क्या तुम्हारा जागरण का क्षण है, वह सभी वस्तुओं को, सभी परिस्थितियों को निगाह में रखकर तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर देते हैं। मैं तुम्हें हमेशा हर बार जगाने की बात करता हूँ ना। धर्म जागने की वस्तु है, धर्म रटने की वस्तु नहीं है। ये धर्म सिद्धांत रटने का नहीं है। तुम रटते ही रहते हो, कभी कोई नाम रट लिया, कभी कोई नाम रट लिया। तुम नाम जो भी रटो ठीक है, लेकिन क्या वह नाम तुम्हें मुक्ति की ओर ले जाता है, तुम्हें आनंदमय स्थिति की ओर ले जाता है, तुम्हें दृष्टा की ओर ले जाता है? नहीं, तुमने धर्म के सिद्धांत को रटने का ही फिनोमिना माना हुआ है। धर्म रटने की वस्तु नहीं है, धर्म जीने की वस्तु है, धर्म जागने की वस्तु है। और एक चीज़ और देखो, तुमने अपने संसार में अपने आसपास देखा होगा, अगर एक ही बात को कोई व्यक्ति हजार बार, लाख बार बोल दे, एक झूठ को ही लाख बार बोल दे, तो लोग उसे सच मानने लग जाते हैं। लेकिन सच मानने लग जाते हैं, सच होता नहीं है। इन दोनों बातों में अंतर है। तुमने एक सत्य को लाखों बार, करोड़ों बार अपने ऊपर बोला, अब तुम वही भौतिकता का सिद्धांत, संसारिकता का सिद्धांत अपने ऊपर लगाते हो। जैसे तुमने बोला अहम ब्रह्मास्मि, रटते हो ना तुम लोग यही सब।
है तो सत्य, लेकिन तुमने रटा, तुमने घटा नहीं, तुम्हारे जीवन में उतरा नहीं। अगर उतर जाता तो एक ही क्षण में उतर जाता, एक ही बार में उतर जाता। बार बार रटने की आवश्यकता नहीं होती। जब तुम उस चीज़ को रटोगे नहीं, समझोगे, तो रटने की आवश्यकता नहीं होगी। तुम्हें समझना है। तुमने मान लिया, तुमने रट लिया अहम ब्रह्मास्मि, अब तुम सोचते हो क्या ये सत्य हो जाएगा? अभी पहले एक दृष्टांत बताया था ना कि एक झूठ को लाख बारी बोलो तो वह सत्य प्रतीत होता है, लेकिन सत्य होता नहीं है, प्रतीत होता है। तुम्हें प्रतीत हो रहा है कि अहम ब्रह्मास्मि, मैं ब्रह्म हूँ, लेकिन घटा तो नहीं ना। घटेगा तब जब तुम समझोगे। मैं जो जागने जागने के लिए बोलता हूँ ना, जागना क्या है? जागना है तुम्हारे अंदर उस चीज़ का घट जाना। जब घट जाएगा ना, तब रटना ही नहीं पड़ेगा। जिस प्रकार तुम स्वयं को उसी झूठ के सहारे रटते रहते हो, सोचते हो रट रट कर सत्य हो जाएगा। सत्य तो है, लेकिन तुम्हारे अंदर नहीं घटा। अगर तुम्हारे अंदर घट जाता तो तुम्हें रटना नहीं पड़ता। उसी चीज़ का फ़ायदा उठा के, उसी फॉर्मूले का फ़ायदा उठा के तुम्हारे तथाकथित धर्मगुरु, तथाकथित साधु संत, वह तुम्हें गलत लाइन में लगाते हैं। वह तुम्हें इस बात को रटाते रहते हैं कि तुम दुखी हो, तुम पापी हो, तुम अज्ञानी हो, तुम बंधन में हो, तुम मुक्त नहीं हो, तुम्हें मुक्ति पानी है, तुम्हें मोक्ष जाना है। यही रटाते हैं ना। तुम्हें रटने का तो पहले से ही आदत थी, तुम कोई भी मंत्र रटते रहते थे। उन्होंने रटने की आदत को ही तुम्हारी पकड़ा और तुम्हें ये रटवा दिया कि तुम्हें मुक्ति पानी है, तुम्हें मुक्त होना है, बस। तो रटना, मैं वही कह रहा हूँ, रटना नहीं है। रटोगे तो क्या होगा? तुम्हें शायद मैंने बहुत दिन पहले एक कहानी सुनाई थी। पागल खाने में एक पागल दीवार लगा, दीवार में कान लगा के कुछ सुनने लगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, सारे सुनने लगे। शाम तक किसी को कुछ नहीं सुनाई दिया। जब कुछ अंदर था ही नहीं तो सुनता कैसे? केवल लाइन में लगे थे, पागल थे, उनका क्या किया जा सकता है? मैं तुम्हें कहता हूँ, तुम तो जागो, तुम तो होश में आओ, तुम तो लाइन में मत लगो कि तुम्हें मुक्त होना है। अष्टावक्र की बात मानो, मुक्त एवासी सर्वदा, तुम सदा सदा से मुक्त हो। समझे? शेष बाद में कल। आप सभी ने मुझे ध्यानपूर्वक सुना, आपका कोटि कोटि शत धन्यवाद। तुम सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा नमन। तुम सभी जागो, JAGTE RAHO.